एक कहावत कही जाती है कि जब बुरा वक्त आता है तो सबसे पहले आपके अपने आपका साथ छोड़ देते हैं। आज अडानी के साथ में वही होता हुआ नजर आ रहा है। एक तरफ अडानी को झटका लगा, लगातार उनके शेयर गिर रहे हैं, शेयरों की कीमत जो है वो 50 से 60 फीसदी तक गिर चुकी है। और दूसरी तरफ अब खुद योगी आदित्यनाथ की सरकार ने, भाजपा के डबल इंजन की सरकार ने उनका टेंडर रद्द कर दिया है। करोड़ों रुपए का टेंडर था, वो रद्द हो गया है। और लखनऊ से लेकर के पीएमओ तक, दिल्ली तक खलबली मची हुई है कि आखिरकार ये हुआ कैसे। इससे पहले हिमाचल की जब सरकार बनी थी, कांग्रेस की सरकार बनी थी अभी हाल के अंदर, तो उन्होंने भी सीमेंट के वहां पर जो प्लांट चल रहे थे उनको बंद करा दिया था। लेकिन अब भाजपा को आखिरकार क्यों हाथ पीछे खींचने पड़े और क्या ऐसा हुआ कि योगी आदित्यनाथ की सरकार को ऐसा ऑर्डर देना पड़ा? योगी आदित्यनाथ की सरकार इसमें इन्वॉल्व है या कोई अधिकारी है जिन्होंने फैसला लिया है, समझना जरूरी है। और जब आप समझेंगे तभी आपको पूरी बात समझ में आएगी। इसलिए खबर को आप आखिर तक देखिए, आपको समझ में आएगा कि कैसे अडानी के साथ में क्या-क्या हो रहा है और अडानी को कहां-कहां से कैसे झटके पर झटके लग रहे हैं। बहरहाल मैं खबर आपको बीबीसी की दिखाता हूं। अदानी समूह को हजारों करोड़ रुपए का टेंडर योगी सरकार ने रद्द कर दिया। वो आपको याद आ रहा है? कुछ ऐसे करने से मुझे याद आया, मोदी जी ने कहा था कि 500 और हजार के नोट आज से कागज के हो जाएंगे, रद्दी हो जाएंगे। हजारों करोड़ रुपए का टेंडर अडानी समूह का वो योगी आदित्यनाथ की सरकार ने रद्द किया है। अब कौन सा टेंडर था, क्या था, ये मैं आपको दिखाता हूं। अमर उजाला में प्रकाशित एक खबर के मुताबिक यूपी सरकार की इकाई मध्यांचल विद्युत वितरण निगम ने अदानी समूह की ओर से स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाने का टेंडर निरस्त कर दिया है। इसकी लागत चौवन सौ करोड़ यानी 5400 करोड़ रुपए की अनुमानित दर से करीब 48 से पैंसठ प्रतिशत से अधिक होने की वजह से ही विरोध हो रहा था। और अब इसको जो है अखबार के मुताबिक अब इस अब पश्चिमांचल, पूर्वांचल और दक्षिणांचल और डिस्कॉम के टेंडर पर नजरें टिकी हुई है। दक्षिणांचल में अदानी समूह का टेंडर है। तो ये जो है एक स्मार्ट प्रीपेड मीटर, उसका टेंडर था 5400 करोड़ रुपए जिसकी लागत थी, हजारों करोड़ रुपए जिसकी लागत थी, उसको रद्द कर दिया है। उत्तर प्रदेश में करीब 2.5 करोड़ प्रीपेड मीटर लगने हैं, इनके लिए पच्चीस हजार करोड़ के टेंडर हुए हैं, पच्चीस हजार करोड़ के टेंडर हुए हैं, जिसमें से मैसर्स अदानी पावर ट्रांसमिशन के अलावा जीएमआर व इंटेली स्मार्ट कंपनी के टेंडर को दो पार्ट में हासिल किया। इन्हें कार्य करने का आदेश जारी कर, होने वाला था, लेकिन इनके टेंडर के दरों को लेकर के विरोध हो रहा था। तो पहले जो है वो महँगे दर के हिसाब से टेंडर दे दिए गए, लेकिन अब जब घाटे पर घाटा हो रहा है, घाटे पर घाटा हो रहा है, तो चलो एक घाटा और अडानी को हम देते हैं और टेंडर निरस्त है। टेंडर के प्रस्ताव के मुताबिक हर मीटर की कीमत करीब नौ से दस हजार रुपए पड़ रही थी। देखिए कितनी भारी कीमत है, जबकि अनुमानित लागत छह हजार रुपए प्रति मीटर है। जब गाड़ी सीधी चल रही होती है ना, जब गाड़ी, वो कहते हैं ना कि कानून जब नहीं देखता है तो हाथी निकल जाए, और कानून अगर देखने पे आ जाए, सरकार अगर देखने पे आ जाए तो चींटी ना निकल पाए। छह हजार रुपए का मीटर वो दस हजार रुपए में पास हो गया था, चार हजार रुपए का शुद्ध मुनाफा, और छह हजार भी उसमें से, उसमें से मुनाफा होना था, लेकिन यहां पर छह, चार हजार रुपए एक्स्ट्रा मुनाफे के अलावा, लेकिन अब वो टेंडर निरस्त। इस मामले में यूपी पावर कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने प्रति मीटर से अधिक मूल्य होने वाले मामले में ऊर्जा मंत्रालय की सलाह ली, लेकिन वहां से भी फैसला कॉर्पोरेशन पर ही छोड़ दिया गया। तो कैसे सब कुछ चल रहा है, मैं आपको एक ट्वीट दिखाता हूं। इस ट्वीट के जरिए भी आप समझिए। संजय शर्मा है एडिटर जो है, और इन्होंने लिखा है, यूपी से आई एक खबर ने लखनऊ से दिल्ली तक तहलका मचा दिया है। खबर स्मार्ट मीटर खरीद का अडानी का टेंडर निरस्त करने की है। इस फैसले से पीएमओ बहुत नाराज है। टेंडर निरस्त करने वाले आईएएस भवानी सिंह का कल का दिन तूफानी होने वाला है। सूत्रों का कहना है कि कल का फैसला पलट सकता है। ये इन्होंने कल जो है वो देर रात को ट्वीट किया था, लेकिन अभी तक इस बारे में कोई खैर खबर नहीं है। यानी अडानी साहब के यहां पर भी अच्छे दिन नहीं। देखिए, अच्छे दिनों की जो बात करते थे, कैसे जो है वो हालत है उनकी। अडानी जी, अडानी जी भी जो है उनकी भी जी नहीं लग रहा है, उनका भी जो है वो आफत में फंसा हुआ है, और अडानी साहब को हजारों करोड़ रुपए का झटका लग रहा है। यह हालत हो गई है। और जब जो है हिमाचल के अंदर इनका सीमेंट के प्लांट बंद किए गए थे, तब कहा गया कि देखिए उत्तर प्रदेश कांग्रेस की सरकार आई है तो वो एक तरह से बदले के भावना से काम कर रही है। लेकिन यहां पर तो भाजपा की डबल इंजन की सरकार है, यहां पर तो योगी आदित्यनाथ की सरकार है, और योगी आदित्यनाथ तो निवेश को इकट्ठा करने के लिए, निवेशकों को उत्तर प्रदेश लाने के लिए जगह जगह घूम रहे हैं। यहां तक कि वो बॉलीवुड चले गए, मुंबई चले गए, और मुंबई से भी कह रहे हैं कि फिल्में, फिल्म इंडस्ट्री यहां पर लेकर के आओ। लेकिन जो है उनके साथ में क्या हो रहा है, या फिर अडानी से जो है वो हाथ सब लोगों ने खड़े कर दिए हैं, हाथ अपने पीछे खींच लिए, झटक लिए हैं, और अडानी को अब अडानी के भरोसे छोड़ दिया गया है। सवाल कई सारे हैं, और क्या अडानी के इस डूबते हुए साम्राज्य में उसको भाजपा का भी सहारा नहीं मिलेगा? और क्या अडानी अब इस हालत में पहुंच गए हैं कि अडानी जो है वो खुद से या तो संभले या फिर जो है डूब जाए? भाजपा ने उनसे किनारा कर लिया।
सवाल कई सारे हैं। पहले भी भाजपा और अडानी की जुगलबंदियों को लेकर के और अडानी और भाजपा की नरेंद्र मोदी की करीबियों को लेकर के लगातार बदनाम रहा और अब जब ऐसे में बुरा वक्त आया तो कैसे जो है वो हाथ पीछे खींचे जा रहे हैं आपके सामने है। तो बहरहाल आप क्या सोचते हैं, क्या वाकई ये टेंडर जो है वो केवल एक आईएएस के भरोसे वो रद्द हुआ है, या जैसे बीबीसी की खबर में लिखा है कि ऊर्जा मंत्रालय से भी सलाह ली गई और ऊर्जा मंत्रालय ने फिर फैसला जो है कॉर्पोरेशन के ऊपर छोड़ दिया, यानी पहले से बात हो चुकी थी, केवल आईएएस का भरोसा एक जो है वो सहारे सब कुछ नहीं हुआ है, या फिर ये होगा कि आईएएस को जो है उसके सिर पर ठीकरा फोड़ा जाएगा और कहा जाएगा देखिए आईएएस ने सब कुछ गेम खराब कर दिया और यहां पर तो योगी आदित्यनाथ की सरकार चाहती है और ये फैसला फिर से पलटा जाएगा। सवाल अब यहां पर आकर के खड़ा हो गया। तो बहरहाल समय बताएगा कि चीजें अब आगे किस तरह से और कैसे आगे बढ़ती हैं, लेकिन निश्चित तौर पर अडानी की जो मुश्किलें हैं वो कम होने का नाम नहीं ले रही है। और जब भाजपा जैसे राज्य में भी अगर ये हालत होगी तो सोचिए कि दूसरे प्रदेशों से अगर इसी तरह से अडानी का टेंडर रद्द होने लगे तो फिर अडानी के शेयरों की और कैसे हालत होगी, क्योंकि पिचासी फीसदी तक भविष्यवाणी हुई है कि पिचासी फीसदी तक अडानी के जो शेयर हैं वो नीचे आ जाएंगे और पिचासी फीसदी से नीचे आने का मतलब यह है कि एक तरह से पूरा बर्बादी। अब इस बर्बादी को अडवाणी अडानी जो है वो कैसे सहन करेंगे और कैसे इससे उभरेंगे, ये वक्त बताएगा। तो बहरहाल उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ की सरकार के इस फैसले को आप किस तरह से देखते हैं और क्या ये फैसला कायम रहेगा या इस फैसले को पलटना पड़ेगा, या इस फैसले ये फैसला किया इसलिए गया है कि इसकी एवज में और कुछ निकलवाया या करवाया जा सके, क्योंकि सरकारें, राजनीति और बिजनेस ये सब कुछ जैसे दिखते हैं वैसे होते नहीं हैं। जैसे जिधर जा रहे होते हैं उधर उनकी चाल नहीं होती है, इधर जा रहे होते तो इधर चाल होती है। आप क्या सोचते समझते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके मुझे जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटे उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे सीधे पहले सबसे पहले सीधे आपको मिल सके। धन्यवाद। खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।